अज़ा वालेकूम फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग क्या हाल हैं उम्मीद करती हूं कि सब खेरियत से होंगी इंशाल्ला आज जो रेसिपी में लेकर आई हूं वह दाल की रेसिपी माश की दाल जी से औरत की डाल भी कहते हैं तो यह बहुत सिंपल और इसी हैं हर कोई बना सकता है आप सोच रहोंगे कि आज में दाल की रेसिपी क्यों लेकर रही वह में इसलिए लेकर रहे कि जो नए सीखने वाले जो नए बनाने वाले जिने नहीं पता जो न्यू लड़के हैं लोग कुछ लड़कियां जो अभी उनको चाहिए कि वह सीखें और शौक भी होता है रड़कियों को तो इस वैसे आज में दाल की रैसे भी लाएं और इसके लिए जो सामान हमें चाहिए वह कुछ इस तरह है कि एक प्याला हमने यह माश की दाल या उरत की दाल लिए 10 टेबल स्पून हमने कुकिंग ओल लिया एक बड़ी लाइची एक दार चीनी का टुकड़ा इतना और थोड़ा सा सफैस जीरा और यह हमने अदरग को स्लाइज में काट लिया जो इसमें जाएगी और एक छोटे सा इसकी प्याज़े बगार के लिए और वन टेबल स्पून लैसन अदरग का पेस्ट है इसमें अदर हम अपनी रैसिपी स्टार्ट करते हैं हम अपनी रैसिपी स्टार्ट करते हैं हमने एक पतीली चूले पे रख दी है और अब उसमें यह दाल डाल रहे हैं ठीक है जिसे मैंने दूग के रखा मता दाल करते हैं इस बाहल में पानी का डाल रहे हुए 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 ह कि एक बावला हम और जाल रहे हैं इस दाल में इतना पानी डालेगा जिसे हम चाबलों में डालते हैं अब्सक्राइब कर लेता है ज़्जब हो जाता है उसकी में बहुत ज्यादा नहीं क्यूंकि दाल खड़ी-घड़ी रहती आपी और पानी जाएगा इसमें यह देखें यह मैंने तीन बावल यह वाले डाल है अब इसमें यह गोल लाल मिर्चे नमक गरम मसाला और अधरक यह सब चला गया अब यह लैसन अधरक का पेस्ट यह भी सब चला गया इसको मैं मिक्स कर देखें पानी आप नहीं आप्थे डाल लैगा अगर अगर आपको लेके कार पानी तो आप पानी की क्टीटी और कर सकते हैं लेगन इतना ही डालना है एंति पानी के इसिमें खुश्मा discern कि चार्बलों में किटना उता है तो मैं आपको बता दूँ नहिए इसके पनी ही इसको मैं कवर करके रख रही हूं है तक्रीबन 25 से 30 में के लिए आदा गंटा के लिए और मैं आपको दिखाती हूं नेक्स्ट प्रोसिस क्या है ठीक है प्रोसिस से 30 में गुजर गया है आदा गंटा हो गया हमारी दाल के इस कंडिशन पर आई है इसका पानी अच्छा खासा ड्राइ हो गया है और मैं यह भी चेक कर लेती हूं कि दाल गली है या नहीं अब अब आपको दिखा रही है है हाथ से आराम से हो रही है आप मैं इसका चूला कम कर देते हैं पस हमें इसी कंडिशन पर इडाल चाहिए नीचे का पानी ट्राइ हो जाए इसका थोड़ा सा ही तो हमारी डाल बिल्कुल रेडी है इदेखें आप इसके आप दाने आपको नज़र आ रहे हूंगे अब बिल्कुल खड़े खड़े देखें और यह मैंने चेक करके दिखाया आपको यहां से दब रही है मस ठीक है थोड़ा मैं इसको इसी तरह रख के कर रही हूं थोड़ा सा पानी इसको और कुछ खोई जाए पांच मिंट के लिए मैं इसको कवर करें पांच मिंट बार में आपको दिखाती हूं फाइनल लुक इसकी डिशाउट करके दिखाती हूं तो हमारी दार पांच मिंट के लिए हमने रखी है तो हम बगार के लिए मैंने पैंच चूले पर रख दिया वस्में कुपी इंवल डाली हूं गैस में नोगन कर दिये कर दो कि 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 यह थोड़ा ही टप हो जाएका तो फिर मैं इसमें प्यास टालतू हूं कि कि क कि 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 प्लेम बढ़ाईगे कि क क क हमारा जो ऑईल है वो हलका हलका सा ही टप हुआ है भी मैं प्यास दाग देती हूं ठीक है मैं इसको स्पेशिलर से अलग अलग कर लेती हूं इसकी स्लाइस ताद यह जब भी ब्राउं हो जाए मैंने बारिक बारिक यास काटी की आपको नजर आ रही होगी कितनी बारिक यास काटी इसको मुझे अच्छा सा ब्राउं करना है बोल्डन ब्राउं देखें हमने दाल जो रखी थी पांच मेंट के लिए बहुत अच्छी तरह हो गई है वो उसका पानी भी खुश्क हो गया सारा इसमें पानी की अपकोई क्वांटिटी नहीं है और जो बगार के लिए मैंने प्यास करी थी तो वह मैं अब बगार कर दी थी हमारी रेसीपी बिल्कुल रेडी है अब मैं आपको डिश आउट करके दिखा देती हूं देखें प्रेंट्स यह मैंने डाल डिश आउट कर दिये और मैंने इसे हरी मिर्चे और अद्रक से गानिश किया है और यह लाल मिर्चे जो आपको थाबुत नजर आ ली है तो मैंने पकते वक्त लाली ली तो इसका यह लुका आ यह देखें आप यह आप ट्राइजरू कीजिएगा कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताके हर नए आने वादी वीडियो को नोटिफिकेशन आपको पौरी मिल सके उम्मीद करती हूं कि आपको रैसीबी जरूर पसल आए इंशानला आप ट्राइजरू कीजिएगा नेक्स वीडि की लिए लाफिस